हेलो गाइस, मैं Uday Rakshit, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो भाई ये जो वीडियो होने वाला है इसमें आपको एक स्पेशल गाड़ी दिखाने वाला है। तो भाई आप देख रहे हैं स्पेशल, तो भाई ये नहीं है, तो स्पेशल ये रही। तो भाई ये है हमारी आज की स्पेशल वीडियो की स्पेशल बाइक। और बाइक का भाई बात करें, ये है Yamaha R15M। तो भाई बाइक की बात करें, भाई बाइक की लुक आपको एक बार दिखा देते हैं। मतलब बहुत ही ज़्यादा अभी ट्रेंडिंग पे है। जो भी जिस बाइक मतलब इस बाइक को ऐसा टारगेट किया गया है, ऐसा बनाया गया है जो टीनेजर्स को बिल्कुल एकदम टारगेट करके बनाया गया। मतलब अभी अगर देखा जाए, अगर फर्स्ट चॉइस की बात करें तो टीनेजर्स की अभी ये फर्स्ट चॉइस है, क्योंकि भाई इसकी लुक्स की बात करें तो लुक्स बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है और एक डेढ़ सौ सीसी में स्पोर्ट्स बाइक वाली पूरी की पूरी आपको फील दे देती है। मतलब ऐसा लगता ही नहीं कि आप ये डेढ़ सौ सीसी है, ठीक है। लेकिन हाँ, अगर आप इसको चलाने जाओगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये डेढ़ सौ सीसी है, लेकिन इसके लुक्स के, इससे लुक्स से आप बिल्कुल नहीं समझ पाओगे कि भाई ये डेढ़ सौ सीसी बाइक है। तो एक काम करता हूँ, इसका 360 डिग्री व्यू आपको एक बार दे देता हूँ, आप इसको चारों तरफ से एक बार देखो। तो भाई R15 के कलर्स की बात करें तो ये जो कलर है ना, ये कलर सबसे ज़्यादा डिमांड में है और सबसे ज़्यादा ये कलर बिक रही है, क्योंकि ये बिल्कुल यूनिक बनाया गया है। और पहले के जो कलर्स है वो रेड, ब्लू और ब्लैक, ये तो कॉमन हो गई, लेकिन ये जो कलर है ये एकदम न्यू इंट्रोड्यूस किया है R15 में। तो भाई लुक्स की बात करें तो लुक्स बहुत ही ज़्यादा कूल लगती है इस पर, बहुत ही ज़्यादा, मतलब जिसको कहते हैं ना, बहुत ही ज़्यादा इसको अच्छा बनाया गया है। तो अब बात करते हैं इस बाइक के बारे में। तो फ्रंट से हमें कुछ इस तरह से लुक मिल जाती है। ये जो आप देख रहे हैं, ये जो पहले R15 आती थी उससे ये जो फ्रंट वाइजर है थोड़ी अब बड़ी है। और लाइट्स की बात करें तो ये फ्रंट का पूरा सेटअप बिल्कुल चेंज है। पहले जो R15 आती थी उसका सेटअप क्या था ना कि दो इधर लाइट्स थी और बीच में खाली रहती थी जगह, लेकिन अब क्या किया गया है, ये दे, देख रहे हैं, ये हो जाती है आपकी DRL और ये आपकी हो जाती है लाइट। तो इसको पहले ऑन करते हैं ताकि आपको अच्छे समझ में आए। तो ये आप देख रहे हैं भाई, ये DRL है और बीच वाली है लाइट। और साइड से बात करें तो इसमें जो सस्पेंशन आती है ये आप देख रहे हैं इन्वर्टेड फॉक्स है। और भाई ये रही डिस्क ब्रेक। हमें इसमें जो ब्रेक सिस्टम मिलता है वो ब्रेकिंग सिस्टम बाय ब्रेक का मिल जाता है। ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर इसकी ब्रांडिंग की हुई है। और एलॉयज़ की बात करें भाई तो इसमें एलॉयज़ हमें ब्लू कलर की मिल जाती है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ABS की ब्रांडिंग।
अब थोड़ा सा अगर हम लोग पीछे आते हैं तो ये आप देख सकते हैं, यहाँ से आपको गाड़ी की पूरा फुल लुक मिल जाएगी। ये एरिया हमें बिल्कुल शाइनिंग ब्लैक में मिलती है और यहाँ पर R15M की लोगो। और इस जो वर्जन है, ये वर्जन में आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको कुछ दिख रही होगी, ये लिखी हुई है क्विक शिफ्टर। तो भाई इसमें हमें क्विक शिफ्टर मिल जाती है ये वाली वर्जन में, और जो R15 नॉर्मल आती है उसमें हमें क्विक शिफ्टर नहीं मिलती है। तो आप सोच रहे होंगे कि ये क्विक शिफ्टर क्या है, तो भाई क्विक शिफ्टर का बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है ट्रैक पे। अब हम लोग इसका जो यूज़ है अब धीरे धीरे देखते हैं नॉर्मल बाइक्स में भी आने लगी है, मतलब ये सब बाइक्स में भी ला, ला दिया गया है। इसका यूज़ ये होता है ना कि अगर आप स्पीड में रहते हैं, हाई स्पीड में 120 या 100 पे, मतलब जब भी 3000 आरपीएम से अबव रहते हैं, तो क्या होता है कि हमें इसमें क्लच नहीं दबाना पड़ता है। आप बिना क्लच दबाए भी गियर चेंज कर सकते हो। उससे क्या होता है कि आपकी गाड़ी की स्पीड पे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। तो आपको एक काम करते हैं, क्विक शिफ्टर दिखाते हैं उसकी प्लेसिंग। तो भाई ये जो आप देख रहे हैं ये एक सेंसर होता है ये, तो इसमें हमें क्विक शिफ्टर मिल जाता है। अगर आप हाई स्पीड में रहते हैं तो आपको क्लच दबाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप आराम से इजीली बिना क्लच दबाए भी गियर चेंज कर सकते हैं, ठीक है। और फ्यूल टैंक की बात करें भाई तो इसमें हमें 11 लीटर्स की फ्यूल टैंक मिल जाती है, जो कि पुराने वाले R15 से बिल्कुल चेंज है। इसकी आप डिज़ाइन देख सकते हैं। और ये रहा भाई मीटर कंसोल, जो कि हमें एक डिस्प्ले मिल जाती है। और ये जो R15 नॉर्मल वाली है, मतलब जो भाई इधर से बाइक बहुत ज़्यादा पार हो रही है तो इसके लिए सॉरी जो नॉइज़ आ रही है बैकग्राउंड में। तो इसमें आप देख सकते हैं ये ब्लू कलर के में मिल जाती है, लेकिन हाँ जो R15 आती है नॉर्मल वाली, नॉर्मल वाली में ये ब्लैक ब्लैक है। और यहाँ पर मिल जाती है R15M की ब्रांडिंग। और यहाँ पर देख सकते हैं Yamaha मोटरसाइकिल कनेक्ट। तो फ्यूल टैंक पे भी हमें एक देख सकते हैं शाइनिंग ब्लैक फिनिश मिल जाती है बीच में, जो कि इसके लुक को बहुत इनहेंस करती है। भाई इसकी राइडिंग पोजीशन की बात करें तो राइडिंग पोजीशन पहले से बहुत ज़्यादा इनहेंस हुई है, ऐसा जो भाई लिए हुए हैं वो बता रहे हैं। और मैं पर्सनली R15 चलाया हुआ हूँ, तो इसको चलाने के बाद मैंने एक ही चीज़ महसूस किया, वो है कि इसका जो हैंडल है, पहले क्या होता ना कि पुराने वाले R15 में थोड़ा नीचे है, लेकिन इसमें क्या है कि इसको थोड़ा ऊपर किया गया है, जिसकी वजह से राइडिंग पोजीशन और भी अच्छा कंफर्टेबल हो गया है। और पिलियन सीट की बात करें भाई तो वो पहले जैसी है, बैक पे कोई चेंजेस नहीं किया गया, ये आप देख सकते हैं। आप भले अगर आप इसको फ्रंट से देखो तो आपको समझ में नहीं ना आए कि ये कौन सा बाइक है, लेकिन अगर आप बैक से देखो तो आप एक ही बार में एक ही झलक में पहचान जाओगे कि भाई ये R15 ही है, क्योंकि बैक से हमें कोई चेंजेस नहीं किया गया है। और पीछे वाले व्हील्स की बात करें, ये ब्लू कलर में मिल जाती है, और ये रेयर के डिस्क ब्रेक और एग्जॉस्ट कुछ इस तरह से है। इसमें हमें सिंगल सस्पेंशन मिलता है बैक में, ये आप देख सकते हैं अंदर।
भाई माइलेज की बात करें तो कंपनी क्लेम करती है 40 45 का, लेकिन जो भाई लिए हुए हैं वो बता रहे हैं कि अभी नए में इसको, न्यू में उसको 40 के माइलेज मिल जा रही है, तो ये बहुत बेस्ट है। हाँ अगर देखा जाए भाई कि डेढ़ सौ सीसी के सेगमेंट में आर वन फाइव भी एक ऐसी बाइक है जो वैल्यू फॉर मनी है, वरना अगर हम लोग के टी एम की तरफ जाएँ एक सौ पच्चीस सीसी, वो ऐसा डिमांड में है, ऐसा नहीं कहेंगे कि हम डिमांड में नहीं है, लेकिन डिमांड में है, लेकिन उसका प्राइस की वजह से क्या कहते हैं ना कि बहुत कोई प्राइस की वजह से छोड़ देते हैं, क्योंकि थोड़ा one twenty five C C over price लगती है अपने हिसाब से, मतलब अपने क्वालिटी से। लेकिन भाई आर वन फाइव की बात करें, ये अपने प्राइस को फुल्ली जस्टिफाई करती है, जितनी इसकी प्राइस है उतना ये काम भी उसके हिसाब से है भी, तो इसीलिए देखा जाए तो टीनेजर्स की ये फर्स्ट चॉइस भी है। अब भाई पावर्स की बात करें तो पावर फिगर्स में हम लोग, तो भाई पावर फिगर्स की बात करें तो ये हमें 18.4 bhp की पावर जनरेट कर देती है एट 10,000 RPM पे, और 14.2 RNM की टॉर्क जनरेट करती है 75,000 RPM पे। और अगर हम लोग बात करें भाई इसकी पावर्स की, तो डेढ़ सौ सीसी में जितनी पावर होना चाहिए उतना पावर मिल जाता है। हाँ उससे ज़्यादा हम लोग एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते। अगर हम लोग दो सौ सीसी की बाइक चलाते हैं, अब कहते हैं कि भाई उसके जैसे पावर नहीं मिल पा रही है, तो भाई ये तो कहना गलत होगा, क्योंकि डेढ़ सौ सीसी वाली ये पूरी की पूरी अपना काम कर देती है। भाई इसकी हाई स्पीड की बात करें तो ये डेढ़ सौ सीसी होने के बावजूद भी एक सौ चालीस पैंतालीस तक चली जाती है, जो कि इसके सेगमेंट में भाई दो सौ सीसी वाले भी नहीं करते। अगर हम लोग के टी एम की बात करें तो उसमें लिमिटर लगा दिया गया, वो एक सौ तीस से ज़्यादा एक सौ बीस से ज़्यादा जाती नहीं कभी कभार, लेकिन इसमें ऐसा कोई स्पीड लिमिट नहीं है, ये एक सौ चालीस पैंतालीस तक आराम से खींच देती है। भाई लुक्स की बात करें तो भाई जितना कहूँ उतना कम है, इसके लुक्स बहुत ही ज़्यादा स्पेशल और बहुत ज़्यादा खास बनाया गया, मतलब देख के भाई दिल छू जाता है। हाँ कुछ कुछ चीज़ें हैं जो प्रैक्टिकल मुझे ऐसे नहीं लगती है, जैसे कि मैं कह दूं आपको, ऐसा पर्सनल मैं मानता हूँ, ऐसे कोई ऑफेंड वाली बात नहीं है। ये आप देखो तो खुद के लिए ही यूज़ होने वाली, फैमिली पे ये यूज़ नहीं होने वाली, क्योंकि अगर हम लोग चलाते हैं पीछे पिलियन की बात करें तो पिलियन भाई ऐसा बात करूँ फैमिली में भाई तो इस पर पिलियन पे मम्मी नहीं बैठ पाएगी सही से, तो हो सके मैं भी पॉसिबल ये आप खुद के लिए ले रहे हैं तो कपल्स के लिए बेटर है भाई, और जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा चल रही है। अगर आप जहाँ तक ऐसा भाई ने बताया हुआ कि अगर ये पिलियन बैठता है, पिलियन क्या होता है ना कि आगे पूरा झुक जाता है, तो ये कपल्स के लिए ठीक है, लेकिन हाँ ये फैमिली लाइक अभी है नहीं, हम लोग इसको प्रैक्टिकल नहीं देख सकते हैं, लेकिन भाई सही है। अब एक बाइक से हम लोग सब चीज़ की उम्मीद करें ऐसा तो नहीं होता है। और बात करें भाई इसकी प्राइस की, तो हमारे धनबाद में, धनबाद झारखंड में ऑन रोड प्राइस इसकी पड़ जा रही है दो लाख तेरह हज़ार। और कहीं कहीं अगर बात करें डिस्ट्रिक्ट वाइज तो डिस्ट्रिक्ट वाइज भी वेरी कर रही है। जैसे अगर हम लोग बोकारो के प्राइस की बात करें तो बोकारो में इसकी दो लाख ग्यारह हज़ार है और धनबाद में इसकी है दो लाख तेरह हज़ार। तो प्राइसेस थोड़े यहाँ वहाँ से मैटर करते रहती है। और देखा जाए बस यही था वीडियो में। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और आगे भी ऐसे वीडियोस देखने के लिए भाई चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल कर लीजिएगा। और वीडियो देखने के लिए भाई थैंक यू सो मच.